नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मैं लघु पाराशरी के श्लोक आप लोगों को बता रहा हूं। पांच श्लोक हमारे अब तक हो चुके हैं। लघु पाराशरी एक ऐसा, जिसे कहना चाहिए कि समझ लीजिए कि ये ज्योतिष की गीता है, ज्योतिष की बाइबल है। अगर आपने लघु पाराशरी को पढ़ लिया, इसके चालीस से ऊपर कुछ श्लोक हैं, अगर आपने वो सारे श्लोक देख लिए तो आपको ज्योतिष में फिर किसी और चीज की आवश्यकता नहीं होगी। तो उन सभी श्लोकों में बृहत पाराशर होरा शास्त्र का पूरा सार भरा हुआ है। कहते हैं ना, बिहारी ने गागर में सागर भर दिया था, तो बिल्कुल गागर में सागर है। तो लघु पाराशरी अगर आपको क्लियर हो गई तो आपको ज्योतिष बनने से, अच्छा ज्योतिष बनने से कोई नहीं रोक सकता। आज हम चलेंगे श्लोक छह की तरफ। श्लोक छह क्या कहता है ये मैं आपको बताता हूं। श्लोक छह बात करता है कि कौन से ग्रह अच्छे हैं, कौन से ग्रह थोड़ा नेगेटिव रिजल्ट देते हैं, कौन से ग्रह ऑस्पिशियस रिजल्ट देते हैं, कौन से ग्रह इनऑस्पिशियस रिजल्ट देते हैं, कौन सा ग्रह पॉजिटिव रिजल्ट देता है, कौन सा ग्रह नेगेटिव रिजल्ट देता है। तो उसमें उन्होंने कहा है छठे श्लोक में, सर्वे त्रिकोण नेतारो ग्रह शुभ फल प्रदा पतय स्त्री षडायानाम यदि पाप फल प्रदा। मतलब ये कहता है कि सर्वे त्रिकोण नेतारो, जितने भी त्रिकोण के स्वामी हैं वो हमेशा शुभ फल प्रदा, शुभ फल देने वाले होते हैं। और जितने पतया स्त्री षडायानाम यदि पाप फल प्रदा, के जो त्रिषडाय भाव के स्वामी होते हैं वो अच्छा फल नहीं देते, अशुभ फल देते हैं। तो श्लोक में यही कहा गया है कि जितने भी त्रिकोण के स्वामी हैं वो हमेशा अच्छा फल देते हैं और जितने त्रिषडाय भाव के स्वामी हैं वो हमेशा अशुभ फल देते हैं। अब आता है कि त्रिकोण लॉर्ड तो ऑस्पिशियस सारे, और जितने भी त्रिषडाय भाव है वो हमारे इनऑस्पिशियस। त्रिषडाय भाव हमारा कौन सा होता है? तीसरा, छठा और ग्यारहवां। तो वही उन्होंने कहा है त्रिकोण कौन सा है? पहला, पांचवा और नवा। तो पहले, पांचवें, नवे भाव के स्वामी हमेशा अच्छा फल देंगे और त्रिषडाय भाव के स्वामी उतना अच्छा फल आपको नहीं देंगे, वो फल आपका अशुभ हो जाएगा। अच्छा, अब त्रिकोण लॉर्ड, जितने भी त्रिकोण के स्वामी हैं वो आपके नैसर्गिक रूप से शुभ भी हो सकते हैं, नैसर्गिक रूप से अशुभ भी हो सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो अच्छा रिजल्ट देंगे। मतलब वो चाहे त्रिकोण के स्वामी चाहे नेचुरल बेनिफिक हों, नैसर्गिक रूप से शुभ हों या नैसर्गिक रूप से अशुभ हों, वो आपको रिजल्ट हमेशा अच्छा देंगे और आपको शुभ रिजल्ट देंगे। अब नैसर्गिक शुभ और नैसर्गिक अशुभ क्या होता है, एक क्वेश्चन ये अराइज करता है, तो उसको हम देख लेते हैं कि नैसर्गिक शुभ ग्रह कौन से हैं और नैसर्गिक रूप से अशुभ ग्रह कौन से हैं। तो बहुत सिंपल है, सूर्य नैसर्गिक रूप से क्रूर ग्रह कहलाता है, अशुभ ग्रह कहलाता है, या पाप ग्रह बोल देते हैं उसको, ज्यादा थोड़ा लैंग्वेज में बोल दिया तो, अदरवाइज हम सोचेंगे कि क्रूर ग्रह सूर्य कहलाता है नैसर्गिक रूप से। चंद्रमा चंद्रमा दोनों हो सकता है, नैसर्गिक रूप से शुभ भी हो सकता है, नैसर्गिक रूप से अशुभ भी हो सकता है। शुभ कब होगा? जब वो शुक्ल पक्ष की अष्टमी से कृष्ण पक्ष की अष्टमी तक का होगा, और उसके अलावा वो अशुभ होता है। क्षीण चंद्रमा जिसे बोलते हैं। बढ़ता हुआ चंद्रमा शुभ होता है। मंगल, मंगल नैसर्गिक रूप से पापी ग्रह है, क्रूर ग्रह है, मेलेफिक ग्रह है। बुध, इसका भी टर्म्स एंड कंडीशन है। इसकी कंडीशन ये है कि अगर शुभ ग्रह के साथ है तो शुभ होता है, और किसी अशुभ ग्रह के साथ है यानी क्रूर ग्रह या पाप ग्रह के साथ है तो ये अशुभ हो जाता है। बृहस्पति, बृहस्पति देवताओं के गुरु हैं, इसलिए बहुत बेनिफिक ग्रह माने जाते हैं, शुभ ग्रह माने जाते हैं। शुक्र दैत्यों के गुरु हैं, लेकिन गुरु हैं, ज्ञानी हैं, इसलिए ये भी बहुत शुभ माने जाते हैं। शनि पापी ग्रह कहलाते हैं, और राहु केतु ये दोनों भी पापी ग्रह कहलाते हैं। तो हमारे जो क्रूर ग्रह या पापी ग्रह हैं वो ज्यादा हैं। सूर्य है, मंगल है, शनि है, राहु है, केतु है। उसके अलावा चंद्रमा और बुध भी अशुभ हो सकते हैं कंडीशन के हिसाब से। तो ये ग्रह ज्यादा हैं, तो इसलिए किसी कुंडली में इन ग्रहों का प्रभाव थोड़ा ज्यादा रहता है, ये ध्यान हमें रखना है। अब जो सेकंड लाइन है दोहे की, वो ये कहती है कि त्रिजटाय हाउस के स्वामी अच्छा रिजल्ट नहीं देते। सेकंड लाइन जो हमने पढ़ी उसकी कि जो त्रिजटायपति है वो अच्छा रिजल्ट नहीं देते। और कौन से त्रिजटायपति होते हैं? तीसरा, छठा और ग्यारहवें भाव के स्वामी। अब ये तीसरा, छठा, ग्यारहवां भाव का स्वामी श्लोक के अनुसार तो ऐसा हुआ कि चाहे वो नैसर्गिक रूप से शुभ हो, चाहे नैसर्गिक रूप से अशुभ हो, वो आपको अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। तीसरे, छठे, ग्यारहवें भाव का स्वामी चाहे नैसर्गिक रूप से शुभ हो चाहे अशुभ हो, वो आपको अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। ये उस श्लोक में, श्लोक छह में कहा गया है दूसरी लाइन के अंदर। आगे क्या बोलते हैं? अब इस चीज से तीन तरह के प्रश्न आपके मन में आएंगे। प्रश्न क्या आता है कि साहब अगर किसी प्लैनेट का दोनों राशियां, हर प्लैनेट की दो राशि है, सूर्य और चंद्रमा को छोड़ के, ये तो हम लोग जानते ही हैं। अगर किसी प्लैनेट की दोनों राशियां त्रिकोण भाव में आ जाए तब क्या होगा? किसी दोनों प्लैनेट की राशियां त्रिकोण भाव में आ जाएं तब क्या होगा? तो वो पॉसिबल है ही नहीं। ये हाइपोथेटिकल सिचुएशन मान ली थी, ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो ये प्रश्न तो अपने दिमाग से निकाल दीजिए। अब आप कहते हैं कि साहब अगर किसी प्लैनेट के दोनों राशियां तीसरे, छठे या ग्यारहवें भाव में से किसी में है तब क्या होगा?
मतलब कोई प्लेनेट है वो तीसरे भाव का स्वामी भी है, छठे भाव का स्वामी भी है। कौन सा बन सकता है? जैसे बुध बन सकता है। बुध तीसरे भाव का स्वामी भी होता है कालपुरुषी कुंडली में, छठे भाव का स्वामी भी होता है। तो बुध आपका त्रिष्ठा है भाव का, दोनों ही त्रिष्ठाय भाव उसके पास हो गए, तो ऐसा ग्रह जो होता है वो हमेशा अशुभ रिजल्ट ही करेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। यही दूसरी लाइन श्लोक की बोलती है। तो अब आपको समझ आया होगा कि त्रिकोण के स्वामी चाहे नैसर्गिक रूप से शुभ ग्रह हों चाहे अशुभ ग्रह हों, वो हमेशा शुभ फल करते हैं। त्रिजटाय भाव के स्वामी चाहे नैसर्गिक रूप से शुभ हों या नैसर्गिक रूप से अशुभ हों, वो हमेशा नेगेटिव फल करते हैं। इसके आगे क्या बोलते हैं? इसके आगे बोलता है कि अगर कोई ग्रह ऐसा है कि जो त्रिकोण का भी स्वामी है और त्रिजटाय भाव का भी स्वामी है, मतलब उसके पास उसकी एक राशि तो त्रिकोण में है, पहले पांचवें या नवे भाव में है, और एक राशि छठे, तीसरे या ग्यारहवें भाव में है, तो वो भी आ, क्या उसकी प्रेडिक्शन दें हम? अब उसकी दो राशियां हैं, जैसे मंगल है, मेष लग्न कुंडली में मंगल पहले भाव का स्वामी भी होता है जो त्रिकोण है, इसको त्रिकोण मान सकते हैं, और वो आठवें भाव का स्वामी भी होता है, लेकिन वो त्रिष्टाय भाव नहीं है। और किसी लगन में इस तरह की सिचुएशन आ सकती है हमारे साथ, तो वो आपको देखना है कि अगर किसी ग्रह की एक राशि त्रिकोण में हो, पहले, पांचवें या नवे भाव में हो, और दूसरी राशि उसकी त्रिष्टाय भाव में हो, तो हम कैसे प्रेडिक्शन करेंगे। उसके लिए हम एग्जाम्पल से आपको आगे बताते हैं। देखिए, ये हमने बता दिया कि सूर्य और चंद्रमा को छोड़ के सभी ग्रहों की दो राशियां, तो इसलिए प्रॉब्लम उन्हीं में होगी जिन ग्रहों की दो राशियां होती हैं कि कैसे रिजल्ट हम दें। एक अच्छे घर में पड़ी है एक राशि, एक राशि थोड़े अशुभ घर में पड़ी है। किन लग्नों में ये चीज हो सकती है, ये देखिए, जो हम कह रहे थे ना कि एक त्रिकोण में हो और एक अच्छे भाव में हो और एक वैसे भाव में हो। अब जैसे देखें मेष लगन का देखते हैं, मेष लगन में जुपिटर नवे भाव का स्वामी होता है। मेष लगन में जुपिटर नवे भाव का स्वामी होता है तो शुभ हो गया। सूर्य पांचवें भाव का स्वामी होता है मेष लगन में, त्रिकोण का स्वामी है, शुभ हो गया। मरकरी छठे भाव का स्वामी होता है, वो कैसा हुआ? वो आपका इनऑस्पिशियस हो गया कि छठा भाव तो आपका त्रिष्टाय भाव है। तो हम ये देखते हैं कि इन लग्नों में जो ये ग्रह हैं, इनका एक राशि अच्छे भाव में पड़ती है और एक राशि इनकी छठे, तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में पड़ती है। जैसे मैं आपको बिल्कुल उदाहरण के रूप में एक चीज समझा देता हूं, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे टॉरस लगन है, वृषभ लगन है, उसमें वीनस को अगर आप लें वृषभ लगन के अंदर, तो वीनस आपका लगन लॉर्ड हो गया और वीनस ही आपका छठे भाव का स्वामी हो गया, शुक्र। यानी वीनस के पास वृषभ लगन के लिए एक राशि लगन की हो गई, त्रिकोण की हो गई और एक राशि त्रिष्टाय भाव की हो गई। और कौन से एग्जाम्पल हो सकते हैं? कर्क लगन ले लीजिए। कर्क लगन में छठे भाव का स्वामी कौन बनता है? छठे भाव में जो राशि आएगी वो सेगिटेरियस आएगी, यानी धनु आएगी, उसका स्वामी बनता है बृहस्पति। और नवे भाव का स्वामी बनता है बृहस्पति, वहां पे मीन राशि आएगी। तो बृहस्पति के पास दो राशियां हुई, एक छठे भाव में जो कि त्रिष्टाय भाव है और एक त्रिकोण में जो कि नवा भाव है। तो इस तरीके से हर लगन के अंदर हम लोग देख सकते हैं, डिफरेंट लगन के अंदर ये प्रॉब्लम मिलेगी। क्या प्रॉब्लम मिलेगी कि एक ग्रह की राशि त्रिकोण में है और दूसरी राशि उसकी त्रिष्टाय भाव में, तीन छह ग्यारह में, तो वहां कैसे प्रेडिक्शन करनी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। इसी प्रकार से कन्या लगन में है, पांचवां लॉर्ड कैप्रिकॉन, पांचवें भाव का स्वामी कौन हुआ? वर्गो लगन में, कन्या लगन में अगर आप देखें तो शनि हुआ, और छठे भाव का स्वामी भी शनि है, वहां पे उसकी कुंभ राशि पड़ती है, तो उसके पास त्रिकोण का भाव भी है और उसके पास त्रिष्टाय भाव। इस तरह से करके हम डिफरेंट लगन के लिए इसको दे सकते हैं। अब है क्या कि भैया प्लैनेट बीइंग ए त्रिकोण लॉर्ड, के त्रिकोण का स्वामी होने की वजह से, क्योंकि उसकी एक राशि त्रिकोण में है, तो वो उसको हम ऑस्पिशियस मानेंगे, उसको हम मानेंगे भाई बहुत अच्छा है, शुभ ग्रह है, त्रिकोण का स्वामी है श्लोक के अनुसार। लेकिन एक राशि उसकी त्रिष्टाय भाव में है, तो दूसरी लाइन के अनुसार श्लोक की हम ये मानेंगे कि भाई दूसरी राशि में त्रिष्टाय भाव का स्वामी भी है तो अशुभ होना चाहिए। अब उसके रिजल्ट कैसे हों? तो ऐसे प्लैनेट्स जो ऑस्पिशियस और इनऑस्पिशियस दोनों भावों के स्वामी होते हैं, वो मिक्स रिजल्ट देते हैं। उनके, उनकी दशा में आपको अच्छे भाव रिजल्ट भी मिलते हैं और बुरे भी मिलते हैं, क्योंकि दोनों भाव का रिजल्ट उसने देना, तो दोनों रिजल्ट मिलेंगे इसके अंदर ग्रह में। आपको यही चीज बताना वो चाह रहे हैं। जैसे कुछ एग्जाम्पल हम आपको दिखाते हैं कि दोनों तरह के रिजल्ट कैसे मिलते हैं। अच्छा, एक चीज इसमें और है, ये कहते हैं द क्वांटम ऑफ मैलिफिशियंस, जो कि त्रिष्टाय का स्वामी होने से किसी ग्रह के अंदर आ गई, यानी एक ग्रह त्रिष्टाय भाव का स्वामी हुआ, तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव का स्वामी है, तो उसमें अशुभता आ गई। लेकिन साथ ही साथ वो त्रिकोण का स्वामी भी है, तो उसकी अशुभता कुछ कम हो जाती है। ये कहने का प्रयत्न इस श्लोक में किया गया है। हालांकि वो मिक्स रिजल्ट देता है, आपको दोनों तरह के रिजल्ट आपको मिलेंगे, लेकिन अशुभता कम हो जाती है। सिमिलरली दूसरा देख सकते हैं इसके अंदर, ये कहते हैं विभिन्न योस्तु फल योर्दु क्यों प्राप्तिर्भय वेद ध्रुवम।
वो कहते हैं कि भैया if there are different results, अगर डिफरेंट रिजल्ट मिलते हैं दोनों हाउसेस से तो हमें दोनों तरह के रिजल्ट मिलेंगे, हमें शुभ रिजल्ट भी मिलेगा, हमें अशुभ रिजल्ट भी मिलेगा। अच्छा, ये त्रिकोण और इसके तो बात हम लोगों ने देख ली। हमारे चार तरह के त्रिकोण होते हैं, ये हम लोग जानते ही हैं, एक पांच नौ दो छह दस जिसको अर्थ त्रिकोण बोलते हैं, कर्म त्रिकोण तीन सात ग्यारह, मोक्ष त्रिकोण चार आठ बारह। हमारे चार त्रिकोण होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। जब मोक्ष की बात करेंगे तो हम देखेंगे चौथा आठवें बारहवें भाव में बैठे ग्रह कैसे हैं, मजबूत है कैसे हैं, ये आपका भाव कैसा है, तो हम कह सकते हैं कि भाई ऐसे इंसान को मोक्ष की प्राप्ति होना संभव है। जिसका पहला पांचवा नवा भाव हाउस स्ट्रांग हो, हम कह सकते हैं कि ऐसे इंसान को धर्म की प्राप्ति होगी या ऐसा इंसान धार्मिक हो। जिसके दूसरा छठा दसवां भाव एक्टिव हो, ज्यादा स्ट्रांग हो, हम कह सकते हैं कि ऐसा भाव, ऐसा व्यक्ति अर्थ पे ध्यान देने वाला है, यानी पैसे पे ध्यान देने वाला ज्यादा। तो इस तरीके से हमारे तीन त्रिकोण होते हैं। केंद्र हम जानते ही हैं, उसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि पहला चौथा सातवां दसवां हमारा केंद्र हाउस है। पनफर हमारा दूसरा पांचवा आठवां ग्यारहवां हाउस है, तीसरा छठा नौवां बारह हाउस हमारा अपोक्लिम हाउस है। तीन तरह के हाउस है, ये आपको इसके अंदर प्रेजेंटेशन में तो दिखाई दे रहे हैं। हमारा तो बेसिकली छठे श्लोक से संबंधित ज्यादा है, तो मैं उसे संबंध ज्यादा बात करूंगा, ये तो मैंने आपको वैसे ही एक तरीके से बता दिया। अब जैसे मैं आपको इसमें एक चीज दिखाना चाहता हूं, ये मेष लगन की कुंडली है, इसमें सूर्य कैसा रहेगा? सूर्य इसमें पांचवें भाव का स्वामी, और सूर्य की एक ही राशि होती है, त्रिकोण का स्वामी हो गया तो सूर्य इसके अंदर ऑस्पिशियस हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अंदर बुध कैसा रहेगा? बुध के पास एक तो तीसरे भाव की राशि है, दूसरी राशि छठे भाव की है, यानी दोनों त्रिजटाय भाव का स्वामी है। Mercury being in the त्रिजटाय house, third and sixth, ये थोड़ा यहाँ एट्थ हो गया है, गलत हो गया है, सिक्स्थ है, सिक्स्थ हाउस है, इसलिए आप इसको सिक्स्थ कर लीजिए। थर्ड का और सिक्स्थ का दोनों ग्रहों, दोनों भावों का स्वामी बुध है, तो ये यहाँ पे मेष लगन के लिए अशुभ ग्रह हो गया, इनऑस्पिशियस हो गया, जिसे कहते हैं अशुभ ग्रह माना जाता है मेष लगन के लिए। वृषभ लगन में देखें अगर आप, तीसरे भाव का स्वामी चंद्रमा, त्रिजटाय हाउस है, श्लोक की दूसरी लाइन के हिसाब से त्रिजटा हाउस के स्वामी चाहे नैसर्गिक रूप से शुभ हो या नैसर्गिक रूप से अशुभ हो, वो आपके अशुभ ही होते हैं, तो वो ये अच्छा नहीं है चंद्रमा वृषभ लगन के लिए। और वीनस को अगर देखो आप, तो वीनस लगन का स्वामी है और छठे भाव का स्वामी है, यानी एक राशि उसकी त्रिकोण में है और एक राशि उसकी त्रिजटा भाव। तो यहाँ ये मिक्स रिजल्ट देने वाला है वीनस, दोनों तरह के रिजल्ट देगा जो हमने अभी पढ़ा, क्योंकि त्रिजटा भाव का स्वामी होने के कारण वो थोड़ा अशुभता भी लाएगा और त्रिकोण का स्वामी होने से उसमें शुभता भी होगी, तो दोनों तरह के रिजल्ट वो आपको देगा। और उसकी मूल त्रिकोण राशि वैसे भी आपके छठे भाव में है, तो छठे भाव के रिजल्ट वो उसके मिलेंगे मिलेंगे। तो इस तरीके से ही हम डिफरेंट ग्रहों के लिए देख सकते हैं। जैसे कर्क लगन में अगर हम देखना चाहें तो कर्क लगन में हम देख सकते हैं कि जो मून है, चंद्रमा है, वो शुभ कहलाएगा कर्क लगन के लिए, क्योंकि चंद्रमा जो है लगन का स्वामी है, क्योंकि उसका कोई और साइन तो है नहीं, चाहे वो त्रिकोण में हो या त्रिष्टाय में हो, तो कोई और साइन तो है नहीं, तो चौथे भाव में चंद्रमा जो है वो आपका शुभ कहलाएगा। सिंह लगन अगर आप देखो, वहां पे सूर्य आपका शुभ कहलाएगा, क्योंकि उसी को दूसरी राशि तो है नहीं जो तीसरे छठे ग्यारहवें भाव में आपके हो सकती है। तो इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट लगनों के लिए निकाल के देखिए कि किस भाव के लिए कौन सा, किस लगन के लिए कौन सा स्वामी, कौन सा ग्रह किस भाव का स्वामी होता है, सूर्य चंद्रमा किस भाव के स्वामी बनते हैं, और कौन सा ग्रह ऐसा है जिसके पास त्रिकोण का भाव भी है और जिसके पास त्रिष्ठाय भाव भी है, जिसके मिक्स रिजल्ट आपको मिलेंगे। धनु लगन देख लीजिए, धनु लगन में आपका नवे भाव का स्वामी, नवा भाव कौन सा है, चार नंबर राशि है, तो नवे भाव का स्वामी आपका चंद्रमा बना, इसकी दूसरी राशि होती नहीं है, त्रिकोण का स्वामी है, तो पहली लाइन के हिसाब से ये शुभ हो गया, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। मंगल देखिए, मंगल की एक नंबर राशि जो उसकी मूल त्रिकोण राशि है वो छठे भाव में है, दूसरी राशि उसकी त्रिकोण में है, जो त्रिकोण मान सकते हैं पहले भाव को हम लोग। तो श्लोक के अनुसार, पहली लाइन के अनुसार के त्रिकोण वाले जो अधिपति हैं वो शुभ हो गए और जो त्रिष्ठा वाले वो अशुभ हो गए। तो यहाँ पे शुभता अशुभता तो है, अशुभ ग्रह तो है मंगल, लेकिन इसमें शुभता आ गई, उसकी अशुभता कम हो गई, क्योंकि ये शुभ ग्रह का भी स्वामी है, लेकिन त्रिकोण का भी स्वामी। इसलिए मंगल जो है धनु लगन में आपको मिक्स रिजल्ट देने वाला है, अच्छे रिजल्ट भी देगा और थोड़ा वैसे रिजल्ट भी देगा, थोड़ा अशुभ रिजल्ट भी देगा, मिक्स रिजल्ट देगा। इस तरीके से आप सारे ग्रहों का इसके अंदर लगा सकते हैं। कैप्रिकॉन का देख सकते हैं, एक्वेरियस का देख सकते हैं, मीन का देख सकते हैं, आप सारे लगनों के बारे में इस तरीके से स्टडी कर सकते हैं, ये आपको समझ में आया। अब इसमें कुछ कुंडली आपको दिखाते हैं, जैसे ये कुंडली देखिए, इस कुंडली में बृहस्पति कहाँ का स्वामी है, छठे भाव का स्वामी भी है, कैंसर लगानी कुंडली है, कर्क लगानी कुंडली है, और बृहस्पति के पास छठा भाव भी है जो कि रोग ऋण शत्रु का भाव होता है, और बृहस्पति के पास नवा भाव जो धर्म का भाव होता है, पिता का भाव होता है, अच्छे मार्ग पे चलने का भाव होता है, गुरुओं का भाव होता है, कंसल्टेंसी का, मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीजों का भाव ये वाला होता है। अपने खर्चे से जो एजुकेशन ली जाती है उसका भाव भी ये वाला ही होता है, नवे भाव। तो अब इस केस में जो ये जातक है, इसकी अप्रैल 2002 से 2018 तक बृहस्पति की दशा थी, तो इसको पुत्र भी मिला, संतान भी इसके हुई, धन भी इसको मिला, व्हीकल भी इसको मिला, फॉरेन जॉब भी इसे मिला, प्रमोशन भी मिला, सब कुछ मिला इसको, लेकिन इसकी हेल्थ में भी प्रॉब्लम रही। ऐसा क्यों? देखिए, ये हम लोग जानते हैं कि कोई भी ग्रह जो रिजल्ट देता है वो जिन भावों में बैठा है वहां के, जिन भावों को देख रहा है वहां के, जिन भावों का स्वामी है अगर वहां ना कोई बैठा है ना कोई देख रहा है वहां के रिजल्ट देता है। जिन चीजों का वो स्वतंत्र कारकत्व जो उसके होते हैं उनका रिजल्ट वो देता है। जिन भावों का काल पुरुषी कुंडली में वो कारक होता है उनका रिजल्ट वो देता है। इस, इस बारे में मैं आपको अलग से एक वीडियो बताऊंगा कि ग्रह के फल कहाँ कहाँ से मिलते हैं। आप सोचते हैं कि भाई एक ग्रह की दशा आ गई तो फल इस भाव के मिल गए, ऐसा नहीं होता, बहुत फल मिलते हैं। वो क्यों मिलते हैं? क्योंकि वो किसी भाव का कारक भी है, किसी भाव का काल पुरुषी कुंडली में स्वामित्व भी रखता है, किसी भाव का वर्तमान कुंडली में स्वामित्व रखता है, किसी भाव का वो देख भी रहा है। तो बहुत सी चीजें हैं जो रिजल्ट मिलते हैं, वो आपको अलग से एक वीडियो में बताऊंगा। लेकिन मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि इस इंसान के, इस नेटिव की दशा मिक्स रही। अब ये देखिए, ये मशहूर एक्टर प्रेमनाथ की कुंडली, इनकी महादशा थी शनि की उन्नीस सौ उनहत्तर से लेके और उन्नीस सौ अट्ठासी तक, उन्नीस साल की दशा थी शनि की। शनि क्या है? शनि पांचवें भाव का स्वामी भी है, ये देखिए पांचवें भाव का स्वामी है, और शनि ग्यारहवें भाव का, छठे भाव का स्वामी भी है। यानी एक भाव इसके पास त्रिकोण है तो एक भाव दृष्टाय है। तो इसको मिक्स रिजल्ट मिले, यानी इस दशा में उसकी फिल्में हिट भी बहुत हुई। जॉनी मेरा नाम, मेरे सपने, रोटी कपड़ा और मकान, धर्मात्मा, कालीचरण, देश प्रेमी, इस तरह की मूवीज उसकी आई और जो बहुत हिट रही। और साथ ही साथ उसने प्रोड्यूसर बनने की कोशिश भी की, उन्होंने एक फिल्म को प्रोड्यूस करने की कोशिश की जिसमें उन्हें सक्सेस नहीं मिली और उनका काफी कुछ बैंक्रप्सी भी आई, लोन हो गया, कर्ज हो गया। क्यों? क्योंकि छठा भाव का स्वामी भी शनि है, उसके रिजल्ट भी शनि नहीं देने, और आल्दो मूल त्रिकोण राशि शनि की वहां पर है, तो ये फर्क बहुत पड़ता है। तो आपको ये ध्यान देना है। श्लोक छह बहुत इंपॉर्टेंट है। आप ये मत सोचिए कि त्रिकोण का स्वामी हो गया तो सारा ही शुभ हो गया, ठीक है, उसका ये देखिए दूसरी राशि कहीं त्रिष्ठा भाव में तो नहीं, शुभता तो उसमें आ जाती है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन वो दूसरे भाव के रिजल्ट भी तो उसी ने देने हैं ना, अगर वहां कोई ग्रह नहीं बैठा है या ना देख रहा है तो जब छठे के रिजल्ट देगा तो छठे के रिजल्ट देगा शनि। ऐसी ये हॉरोस्कोप है, ये धर्मेंद्र जी की है। इसमें अगर आप देखो महादशा ऑफ लगन लॉर्ड एंड सिक्स्थ लॉर्ड, आपका महादशा लगन लॉर्ड कौन है? मंगल, और सिक्स्थ लॉर्ड कौन है? वो भी आपका मंगल हो गया। इनकी दशा आई तो इस पीरियड में इनको स्ट्रगल करना पड़ा, पचपन से लेके बासठ तक, 1955 से 1962 तक सेवन इयर्स की दशा थी। बहुत स्ट्रगल करना पड़ा और स्ट्रगल करने के बाद 1960 में उनकी वो अच्छी फिल्म भी मिली, पहली फिल्म भी मिल गई। तो नेटिव को मिक्स रिजल्ट मिले, पिक्चर भी उनको मिली 1960 में पहली, और स्ट्रगल भी करना पड़ा, क्योंकि छठा भाव संघर्ष का भाव होता है और मंगल की एक राशि जो मूल त्रिकोण राशि है वो छठे भाव में है, तो इन्होंने संघर्ष भी किया, सफलता भी मिली, क्योंकि दूसरी राशि इनकी त्रिकोण में है। तो ऐसे करके हम डिफरेंट कुंडलीज को देख सकते हैं, जो हमें बताएगा कि तीसरा छठा ग्यारहवां भाव में एक राशि हो और एक राशि त्रिकोण में हो तो क्या फर्क पड़ता है और कैसे हम लोग उसकी प्रेडिक्शन करें।
आशा करता हूं आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। समझ में आया तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। इसके अलावा एडवांस astrology क्लास हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, बैच नया। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।